जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope so कि आप लोग फिट एंड फाइन होंगे। आपके अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत वेलकम है। जी हाँ दोस्तों, आज का जो है झारखंड में हॉट टॉपिक बना हुआ है झारखंड सहायक आचार्य भर्ती। ये बहुत ही बड़ा हॉट टॉपिक बन के जो है अभी आ, ये खड़ा है। ये भर्ती रीज़न होना भी चाहिए क्योंकि ये नियुक्ति काफ़ी बरसों बाद निकली है और इसमें लाखों युवाओं का, लाखों भावी शिक्षक का जो है यहाँ पे जो है भविष्य जो है एक तरह से करियर जो है इस पे डिपेंडेड है, क्योंकि ये बहाली बहुउद्देशीय बहाली है, क्योंकि 2016 के बाद से शिक्षक बहाली झारखंड में नहीं निकली नहीं है, तो इसी बीच इसलिए ये हॉट टॉपिक बनी हुई है। लेकिन आज इस वीडियो में हम मेनली चर्चा करेंगे, आपके डाउट में लेने वाला हूं जो फ्रीक्वेंट बेसिस पर जो है यहाँ पे आपके द्वारा पूछे जा रहे थे। तो बिल्कुल आपके सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में मिलेगा, जिसमें से मैं इस वीडियो में मुख्यतः इस पॉइंट पर बात करूंगा कि झारखंड सहायक आचार्य भर्ती स्थगित नोटिस कब जारी होगी, और आपकी तरफ से सबसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो सहायक आचार्य परीक्षा होगी कि नहीं। सबसे बड़ा डाउट आज के डेट में यही है करंट सिनेरियो को देखते हुए। अदर स्टेट वाले फॉर्म भर सकते हैं, अदर स्टेट वाले अलाउ हैं क्या इस फॉर्म के लिए, और फॉर्म कब से रीओपन होगा। तो इन सारे सवालों का जवाब मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो बिल्कुल वीडियो को अंत तक वॉच करते हैं तो आपके सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। और मैं ये सारे ऑथेंटिक वे में जो है आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा, सारे सवालों का जवाब रखूंगा। तो बिल्कुल वीडियो का अंत तक वॉच कीजिएगा और चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट किए होंगे दोस्तों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इस तरह की कोई भी अपडेट जो है आपको मिस ना हो। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जो है हाई कोर्ट का जो ऑर्डर कॉपी को यहाँ पे समझते हैं, तभी सारी चीज़ें आपको क्लियर हो पाएगी। यहाँ पे ऑर्डर कॉपी के 8 पॉइंट पे ये मेंशन्ड है कि we further direct that those resident of Jharkhand, state of Jharkhand, who are otherwise eligible to appear in the examination and hold a CTET certificate or a certificate issued by the neighboring state having resident of Jharkhand shall be allowed to appear in the ongoing process with a further expectations that the state shall ensure that the examination.
यहाँ पे ये बातें सामने आ रही है कि आपका जो है झारखंड के जो रेसिडेंशियल स्टूडेंट है या रेसिडेंट स्टूडेंट है, वो CTET क्वालिफाइड सारे स्टूडेंट जो है इस बहाली में ऑनगोइंग प्रोसेस में जो है अपीयर हो पाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ऑनगोइंग प्रोसेस लिखा हुआ है और ऑनगोइंग प्रोसेस मीन्स होता है अभी जो रिसेंटली आपका छब्बीस हज़ार जो बहाली निकली हुई है उसको वो अपीयर हो पाएंगे, मतलब उनको मौका दिया गया है, अलाउ किया गया है। यहाँ क्लियरली इस लाइन में यही बातें सामने आ रही है। साथ ही साथ इसमें एक कंडीशन है कि if not held within a year it held at least within next three years and the candidate who have participated in the selection process and have been appointed have to clear the state examination within a period of three years by giving one chance. यहाँ पे बोला गया है ये जो एग्ज़ाम आपका स्टेट का होना है, मतलब आ, आपका जो झारखंड में थ्री इयर्स में जो आपका अगर JTET आपकी नियुक्ति होने के बाद, यानी CTET को तो वैलिड कर दिया गया, आप इस बहाली में आप जो है अपीयर हो पाएंगे, लेकिन आपको इंश्योर करना होगा कि थ्री ईयर तक गवर्नमेंट जो आपका JTET लेने वाली है हर एक साल में कंडक्ट कराएगी, जिसमें से आपको फर्स्ट चांस में ही एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना होगा। अगर आपको आप एग्ज़ाम को फर्स्ट अटेम्प्ट में यानी JTET क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप आगे में जो है आपकी नियुक्ति बनी रहेगी, आप एज अ टीचर वर्क करते रहेंगे। लेकिन अगर गवर्नमेंट जो है वन चांस देती है देगी आपको, अगर आप उस वन चांस में अगर एग्ज़ाम को क्लियर नहीं कर पाते हैं तो आप जो है फिर से वो एज अ टीचर कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे अपने ड्यूटी को। लेकिन और एक कंडीशन इसमें ये मेंशन है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट थ्री इयर्स में अगर एग्ज़ाम कंडक्ट कराती ही नहीं है तो आपको पूरी तरीके से परमानेंट घोषित कर दिया जाएगा। तो ये जो है आपका फर्स्ट सिनेरियो में ये चीज़ें हैं। पॉइंट एट में ऑर्डर कॉपी में ये चीज़ मेंशन है। नाइन को समझते हैं तो नाइन में यहाँ पे क्लियरली मेंशन है। आपका जो सवालों का जवाब था कि सर एग्जाम को लेकर कब क्या है, तो इस चीज़ को समझिए। यहाँ पे लिखा है कि नाइन्थ में we further speculate that the state government shall not conduct the examination at least for next three month so that the candidate should get some time to get ready और प्रिपेयर फॉर the exam. यहाँ पे क्लियरली यहाँ इस लाइन में ये मेंशन्ड है इस पॉइंट में कि आपका जो है स्टेट गवर्नमेंट जो CTET को अलाउ कर रही है तो अगले नेक्स्ट थ्री मंथ तक वो एग्ज़ाम जो है एटलीस्ट कंडक्ट नहीं करा सकती है, क्योंकि जो स्टूडेंट इसमें अपीयर हो रहे हैं इस भर्ती में CTET वाले, उनको प्रिपरेशन के लिए टाइम देना होगा। तो थ्री मंथ तक आपका जो है यहाँ पे एग्ज़ाम कंडक्ट होगी ही नहीं। और अगर थ्री मंथ को लेकर अगर बात करें तो आपका एग्ज़ाम का डेट जो है यहाँ पे अब फाइनलाइज होगा। आपका जो है अप्रैल मंथ के, अप्रैल या मई में आपका एग्ज़ाम शिफ्ट हो सकता है। अप्रैल के लास्ट लास्ट एंड में भी हो सकती है। अगर ज़्यादा जल्दी दिखाए जेएसएससी तो आपका अप्रैल के लास्ट वीक से एग्ज़ाम आपकी कंडक्ट हो सकती है, नहीं तो हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी बनती है आपकी मई मंथ में। तो आपका एग्ज़ाम कब होगा ये मैंने यहाँ पे जो है अब क्लियर कर दिया। अब हम आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि आपकी भर्ती प्रक्रिया क्या स्थगित होगी कि नहीं। अगर यहाँ पे न्यूज़ क्लिप को देखें तो ये कुछ दिन पहले का न्यूज़ क्लिप है, रिसेंट न्यूज़ क्लिप है, जो सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा स्थगित होगी। स्थगित होने की बात की गई है क्योंकि ऑर्डर कॉपी जो है आपको एक चरण में यहाँ पे संशोधन करना होगा नियमावली में, तभी स्थगित की जा सकती है। तो नियमावली में क्या संशोधन होगा, जैसे कि हमें पता है कि ये बहाली जो है छब्बीस हज़ार निकली हुई है, उसमें जो है जेटेट क्वालिफाइड कैंडिडेट को ही इसमें जो है शामिल किया गया था। तो ऑर्डर कॉपी में जस्ट नियमावली क्या बनेगी कि इसमें CTET वाले जो है उत्तीर्ण कैंडिडेट को इसमें लोग इसमें शामिल कर लेंगे। तो नियमावली में संशोधन इसलिए होने जरूरी है। नियमावली में संशोधित होगा, संशोधन के बाद जो है ये प्रस्ताव कैबिनेट को भेजा जाएगा और कैबिनेट इसकी मंजूरी दे ही देगी क्योंकि हाई कोर्ट का यहाँ पे ऑर्डर है और वहाँ पे स्वीकृति मिल जाएगी। तो फर्स्ट में संशोधन होगा नियमावली में, फिर कैबिनेट में मंजूरी मिल दी जाएगी और इसके बाद जो है कैबिनेट में मंजूरी के बाद कार्मिक विभाग ले जाया जाएगा। इस ऑर्डर जो है आपके जो है डिसीजन को कार्मिक विभाग शिफ्ट किया जाएगा और कार्मिक विभाग जो है इस ऑर्डर को जो है जेएसएससी को भेज देगी। अब जेएसएससी को जब ये भेजेगी तो जेएसएससी जो है आपको यहाँ पे नोटिस एक रिलीज करेगी स्थगित को लेकर, यानी एग्जाम जो है कंडक्ट नहीं कराने के लिए जो है एक नोटिस जारी करेगी, जिसमें मुझे बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि इस वीक तक जो है संडे तक आपका यहाँ पे जो है नोटिस आपका रिलीज कर दी जाएगी जेएसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट में। बहुत ज़्यादा चांसेस है क्योंकि इसमें जो है 12 जनवरी को एग्ज़ाम डेट रखा गया है, तो कैसे भी हो आपका जो है संडे तक जो है बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि आपका यहाँ पे जो है नोटिस रिलीज कर दी जाए इससे संबंधित। तो स्थगित इस तरह से आपको जो है यहाँ पे होगी। और बात कर लें कि आपका जो है यहाँ पे अदर स्टेट वाले जो है इस कैंडिडेट मतलब जो है बहाली में शामिल हो पाएंगे कि नहीं, जो अदर स्टेट के हैं और अदर स्टेट के टेट क्वालिफाई किए हुए हैं, तो वो क्या एलिजिबल होंगे कि नहीं। तो उसकी अगर बात करें तो ये आपका जो है यहाँ पे ऑफिशियल नोटिस आने के बाद ही कुछ यहाँ बताना संभव होगा, क्योंकि इस ऑर्डर कॉपी में सिर्फ ये मेंशन है कि झारखंड के CTET CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थी को इस बहाली में शामिल होने का मौका मिलेगा। इसमें ये सिर्फ ऑर्डर कॉपी में ये बातें निकल के आ रही है, लेकिन ऑफिशियली जेएसएससी ने जो नोटिस अभी जारी करेंगे थोड़ी ही दिनों में, उसमें आपको क्लियर पता चल जाएगा कि अदर स्टेट वाले कैंडिडेट इस बहाली में शामिल हो पाएंगे कि नहीं पाएंगे। तो I hope so कि आप लोगों को ये सारे पॉइंट जो है क्लियर हुए होंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं दोस्तों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.